स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार एक नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ आपके साथ कि आपको htet के exam के लिए क्या-क्या चीज़ें प्रिपेयर करनी है और आपको क्या लेकर के जाना है और क्या नहीं लेकर के जाना है। तो आज की वीडियो में आपके सारे डाउट्स यहाँ से क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। आपको exam में कौन सी कॉपी लेके जानी है, सब कुछ, ठीक है। सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं कि आपको जो है दो कॉपियाँ यहाँ पे, अ, प्रोवाइड करी गई। एक तो होती है आपकी कौन सी कैंडिडेट कॉपी, ठीक है, एक होती है आपकी कैंडिडेट कॉपी और एक होती है आपके सेंटर की कॉपी, ठीक है। तो जो कैंडिडेट कॉपी है ना वो लेके जानी अनिवार्य नहीं है, लेकिन जो सेंटर की कॉपी है आप उसको लेकर के जाएंगे। और क्या इसमें लगाना है क्या नहीं लगाना है ये भी आपके साथ डिस्कस करूँगी। फर्स्ट पॉइंट देखिए, ये जो आपको मैं दिखा रही हूँ ना ये आपके admitcard में एज इट इज़ मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, सेंट विजिट करिए आप एग्जामिनेशन सेंटर को बिफोर, आपके पेपर से एक दिन पहले आप अपने सेंटर को ज़रूर विजिट करें, ऐसा इन्होंने रिकमेंड किया है। अगर आपको लगता है कि आपको आपके सेंटर का रास्ता जो है वो पता है तो आप इसको इग्नोर कर सकते हो, पर इन्होंने सजेस्ट किया है कि आप इसको, आपको जो है विजिट करना चाहिए, ठीक है, ताकि आपको पता चल जाए। admitcard जो है आपको कलर्ड में प्रिंट करने हैं, कलर्ड होने चाहिए आपके admit card. Black and white admit card को ये लोग बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करते और आपको जो है पेपर से वंचित रखा जाएगा अगर आपने black and white admit card को प्रिंट कराया तो, ठीक है। उसके बाद आपको कब पहुंचना है, आपको कम से कम दो घंटे दस मिनट से पहले एग्जाम सेंटर के बाहर अपनी प्रेजेंस को शो करना है। और ये जो है अगर इतना जल्दी भी नहीं पहुंच पाते हो ना तो कम से कम एक घंटा पहले आपको अपनी प्रेजेंस शो करनी है एग्ज़ाम सेंटर के बाहर, क्योंकि आपको अदर फॉर्मेलिटी भी जो है पूरी करनी है। प्रॉपर जो चेकिंग होती है, बायोमेट्रिक में लंबी लंबी लाइनें लगती है, ठीक है। तो आपको जो है एक घंटे पहले कम से कम पहुंचना है, क्योंकि इन्होंने कहा है कि एक घंटे के बाद, क्योंकि एक घंटा पहले आपको जो है वहाँ पे एंटर नहीं होने दिया जाएगा। यानी कि आप, मान लो आपका एग्ज़ाम दस साढ़े दस बजे है तो उससे जस्ट एक घंटे पहले आपका जो गेट है वो बंद कर देंगे, ठीक है। तो आपको एक घंटे पहले वहाँ पे ज़रूर पहुँच जाना है। इसलिए इन्होंने कहा है कि अपने एग्ज़ाम सेंटर का जो लोकेशन है ना उसको आप पहले से ही क्या कर ले, जज कर ले कि भाई कितना रास्ता है, जाम वगैरह रहेगा कि नहीं रहेगा। अब ये जो है टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है कि आपको क्या लेकर के जाना है। तो देखो इन्होंने साफ बात लिखी है, आपकी सेंटर कॉपी लेकर के जानी है, ठीक है, जिसमें आपका कलर्ड admitcard रहेगा और उसके ऊपर आपका सेम फोटो होना चाहिए। जो फोटो आपने admitcard के ऊपर प्रिंट करवाया हुआ है ना वही सेम फोटो कलर्ड लेना है, ठीक है। कलर्ड को पेस्ट, वही सेम फोटो कलर्ड आपने उस पर क्या करना है, पेस्ट करना है, ठीक है। और उस, उस फोटो को आपने किसी भी गैजेटेड ऑफिसर से क्या करना है, साइन भी करना है। इस बात को ध्यान रखना, बच्चे इसमें नहीं कर पाते हैं, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं और भूल जाते हैं अपनी तैयारी के चक्कर में। तो तैयारी तो बाद में छोड़ो, अभी पहले आप अपना जो है admitcard आपके कल आ चुकी है, ठीक है। सबसे पहले आप ये काम करो, ये करके रखो, पता नहीं कब कौन सी छुट्टियाँ आ जाए। तो गैजेटेड ऑफिसर से अपने जो admitcard है उसको पहले उस पर कलर्ड अपनी सेम फोटो लगाओ जो आपकी फ़ोटो सेम कार्ड पे है, ठीक है। और उसके बाद उसको क्या कराओ, साइन कराओ, ठीक है। सेकेंड चीज़ इन्होंने साफ साफ बोल रखी है, आपको ब्लैक बॉल पॉइंट का यूज़ करना है, काला पेन होना चाहिए है, ठीक है, नीला नहीं होना चाहिए है।
तो काला पेन लेकर के जाएंगे आप लोग, नीले से आप लोग जो है बबल नहीं करेंगे। उसके बाद जो आपने एज ए आइडेंटिटी आपने कार्ड अपने एप्लीकेशन फॉर्म में लगाई है ना, वही आपने ओरिजिनल लेनी है। मान लो अगर आपने आधार कार्ड के नंबर डाले हैं तो आधार कार्ड लेकर के जाएंगे, पैन कार्ड डाला है तो पैन कार्ड लेकर के जाएंगे। जो भी आपने identity identity X Y Z लगाई है वो आपकी ओरिजिनल होनी चाहिए है। ये लोग देखते हैं, जब आप एग्ज़ाम देने के लिए जाएंगे तब भी देखेंगे और एग्ज़ाम देने के लिए बैठोगे तब भी देखेंगे, बहुत बार देखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ देखेंगे, candidate without coloured admit card जो है आपको वंचित रखा जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास admit card अगर कलर्ड नहीं है तो आपको एग्जाम सेंटर में नहीं अपीयर होने दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद एक copy of coloured admit card centre copy आपको सबमिट करनी पड़ेगी एग्जाम सेंटर को छोड़ने से पहले। आपसे जो है ये जो सेंटर कॉपी जो आपने अटेस्ट करवाई हुई होगी जिसमें आपका सेम जो है कलर्ड फोटो होगा वो आप आपसे ले लिया जाएगा, आपको नहीं दिया जाएगा, ठीक है। और वो आपको देख के ही आना है, कभी भूल के आ जाओ, वैसे तो ले लेते हैं ये लोग। और ड्यूली अटेस्टेड, देखो यहाँ पे लिखा है duly attested by a gazetted officer, ठीक है। तो आप किसी से भी इनको जो है जो है साइन करा सकते हो, बिना साइन करके नहीं जाना। उसके बाद आपको क्या क्या नहीं लेकर के जाना है, देखो इन्होंने साफ यहाँ पे लिखा है, क्या लिखा है इन्होंने कि आपको जो है ये सारी चीज़ें, कोई भी मेटालिक चीज़ नहीं होनी चाहिए है, ठीक है। आपके आपने सिर्फ अपने कपड़े पहने हुए हो, ठीक है। उसके बाद ना आपके बालों में कुछ होना चाहिए, ना आपके कानों में, नाक में, ठीक है, कहीं कुछ भी नहीं होना चाहिए है, ठीक है। और मैं आपको रिकमेंड करूंगी जो भी मैरिड कैंडिडेट है ना, फीमेल जो मैरिड कैंडिडेट है वो अवॉइड करना भाई ये मंगलसूत्र वगैरह, ये सब कुछ, आपके कान की बालियाँ जो तीन चार आपने छिदवाए हुए हैं कान, इन सबको निकाल करके जाना, क्योंकि बाद में बड़ी समस्या होती है, ठीक है। और बहस करने से ना कोई फ़ायदा नहीं है, आपका खुद का दिमाग ख़राब होएगा, आपका पेपर यहाँ पे ख़राब हो सकता है। तो इसलिए जो भी ये कहते हैं ना, चुपचाप मान लो अगर आपको अपना एग्ज़ाम जो है अच्छे से देना है तो, ठीक है। आपने यहाँ पे कुछ भी नहीं लेकर के जाना है सिवाय आपके admit card के, आपकी ओरिजिनल फ़ोटो को, आपकी ओरिजिनल जो जो भी आपका आइडेंटिटी है उसके, और आपके जो ब्लैक पेन है ना उसके, ठीक है। इसके अलावा आपके पास कोई एक्स वाई जेड चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अब इन्होंने वीमन को छूट करी है क्या, आप मंगलसूत्र कैरी कर सकते हो, बिंदी सिंदूर कैरी कर सकते हो, और जो भी सिख कैंडिडेट है वो उनका जो धार्मिक चिन्ह आप उनको भी कैरी कर सकते हो। इसके अलावा आपको कोई भी कुछ भी कैरी नहीं करना है, ठीक है। मैंने देखा है कैंडिडेट को, जो मैरिड कैंडिडेट है वो कहती है मैम ये निकलता नहीं है, ये इयरिंग्स आप निकाल दो, ये तो कभी नहीं निकलता है। नहीं, ऐसे अलाउ नहीं किया जाएगा, इसलिए अपनी पहली अभी आज से ही निकाल दो, ठीक है। आज से ही तैयारी कर लो भाई, आज से ही निकाल दो, अगर नहीं निकल रहा है तो कोशिश कर लो आज ही किसी से भी निकलवा लो, लेकिन एंड टाइम में नहीं करना कि भाई लो मेरा तो अब आधे घंटे पहले, आधे घंटे के बाद पेपर है और अब मैं इसको निकालूंगी, तब बहुत दिक्कत हो जाती है। तो अपना जो है अभी निकाल दो, ठीक है। नेक्स्ट है, कैंडिडेट को अपना admit card शो करना होगा इनविजिलेटर को, ये तो आप सभी को पता भी आपको शो ही करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप किसी भी क्रिमिनल एक्शन में पाए जाते हैं तो भाई आपके साथ कुछ भी हो सकता है, वो आप खुद उत्तरदायी हैं।
उसके बाद आपको क्या करना है, आपकी जो ओ एम आर शीट है उसको हैंड ओवर करे बिना नहीं छोड़ना है, ठीक है, ये तो करना ही नहीं चाहिए आपको। उसके बाद जो भी इंस्ट्रक्शन आपको अच्छे से रीड कर लेनी है वो आप कर लेंगे। उसके बाद जो भी आपकी क्वेश्चन बुकलेट होगी ना उसके ऊपर आप अपना जो है फ़ोटो वगैरह सब कुछ देख लेंगे, अपना जो है रोल नंबर वहाँ पे सब कुछ क्या चेक कर लेंगे, ठीक है, पेज प्रॉपर है कि नहीं है सब कुछ आपने जो है चेक कर लेंगे। सभी कैंडिडेट सी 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 टी वी की सर्वेलेंस में होगा, सी सी टी वी की निगरानी में होंगे, तो कुछ भी करने की कोशिश नहीं करना इधर उधर, ठीक है। उसके बाद क्या है, देखो इन्होंने ये जो फिजिकली हैंडीकैप या फिर जो लर्निंग डिसऑर्डर कैंडिडेट है ना उनके लिए बताया है भाई आप लोगों को ना अगर आपके साथ कुछ ऐसा है, ठीक है, तो आपको इनको बताना है, बोर्ड ऑफिस में आपको जो है इन्फॉर्म करना है कि तीस नवंबर से पहले पहले, ताकि आपको जो भी सुविधाएँ हैं वो ये प्रोवाइड कर सके, ठीक है। और जो भी कैंडिडेट खुद से नहीं लिखने में एबल है ना तो उनको जो है एक्स्ट्रा फिफ्टी मिनट्स ये लोग प्रोवाइड करेंगे, तो आपको पहले ना इनको बताना पड़ेगा तीस नवंबर से पहले पहले, ठीक है। और जो भी आपके राइटर होंगे ना जो आपके बिहाफ पे काम करेंगे, उनकी जो एजुकेशन है वो बारहवीं से आगे नहीं होनी चाहिए, वो बारहवीं तक ही होनी चाहिए है, ठीक है। तो आप जो भी कैंडिडेट हैं आप इस चीज़ को प्लीज़ देखना। और आपने लास्ट ऑप्शन इन्होंने क्या बताया कि आपने कोविड नाइन्टीन के इंस्ट्रक्शन का क्या करना है, पालन करना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर से आपको एक बारी जल्दी जल्दी बता देती हूँ कि आपने अपना सेंटर कॉपी लेना है admitcard की, उसके ऊपर सेम फोटो को आपने क्या करना है, प्रिंट करना है। आपको ब्लैक पेन जो है लेकर के जाना है, मेन चीज़ यही है। अपने जो भी जो भी आपके कान में है, नाक में है ना, सब कुछ आप निकाल करके जाइएगा। बालों को भी आपने खुला छोड़ लेना है, अभी का पता नहीं लेकिन पिछली बार इन्होंने रबर भी निकलवा दिए थे, ठीक है। तो अपने खुले बालों से, लहराते हुए बालों से एग्ज़ाम दो आप। और उसके बाद आपका क्या बच जाता है, बस यही चीज़ें। आप गैजेटेड ऑफिसर से आप ज़रूर इसको जो है अटेस्ट करवा लेना, ठीक है। यही चीज़ें हैं आपकी। चलिए इस वीडियो में आपको यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। वीडियो को सभी के साथ शेयर करें, सभी को पता चल जाए जो लोग अपनी तैयारी में लगे हुए हैं और इस पे फोकस नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक में। Thank you, thanks for watching me.